तो दोस्तों, इससे पहले मैंने आपको धनी फ्रीडम कार्ड के बारे में बताया था और आपको बताया था कि आपको ये कार्ड लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, इसमें आपको फ़ायदे क्या हैं, नुकसान क्या हैं। दो वीडियो इस पर बना चुका हूं, अगर आपने नहीं देखी तो जाके अभी देख लीजिए। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप धनी एप्लीकेशन से loan kaise le सकते हैं, क्या-क्या आपको करना होता है, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इसके एप्लीकेशन पर ले जाके आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपको इसको ऑपरेट करना है, कहाँ पर इसका ऑप्शन मिलेगा जहाँ से आपको लोन मिल सकता है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी है जो कि इसके एप्लीकेशन की है, आप उस लिंक पर जाके इसको डाउनलोड कर लीजिए और फिर जो जो स्टेप मैं बताता हूँ उसको फॉलो करते रहिए, आपको पता चल जाएगा कि आपको धनी से कितना लोन मिल सकता है और कैसे मिल सकता है, वो भी इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए। तो चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन में।
दोस्तों ये मेरे पास धनी एप्लीकेशन है और यहाँ पे मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर लीजिए। मैं यहाँ पे पहले से ही डाउनलोड कर लेता हूँ, मैं डायरेक्टली ओपन कर लेता हूँ। इस तरह से कुछ इंटरफेस आता है, अलाउ पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद गेट स्टार्ट पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको तीन ऑप्शन देखेंगे, पहले वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, वन फ्रीडम क्रेडिट पर आपको क्लिक कर देना है। मोबाइल नंबर आपको डाल देना है इसके बाद, ठीक है। मोबाइल नंबर मैं यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ और उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट बटन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो पासवर्ड रीसेट करने को बोलेगा, आपको पासवर्ड रीसेट करना है। इसमें एक अल्फ़ाबेट होगा और बाकी नंबर होंगे। आप यहाँ पे पासवर्ड रीसेट कर लीजिए, नीचे दिया है कि कैसे करना है, मैंने यहाँ पे कर लिया है। मैं नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद ओटीपी वेरिफिकेशन होगा जो कि ऑटोमेटिकली हो जाएगा। अब आपको आगे यहाँ पर अपना फिंगरप्रिंट रजिस्टर्ड करना है। यहाँ पे इसको स्किप भी आप कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके मोबाइल में फिंगरप्रिंट है तो इसको रजिस्टर कर लीजिए। मैं यहाँ पे रजिस्टर कर लेता हूँ। इसके लिए रजिस्टर पर क्लिक करिए, फिंगरप्रिंट लगाइए और यहाँ पे सक्सेसफुली हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। यहाँ पे इस तरह से कुछ एप्लीकेशन का इंटरफेस आपको नज़र आएगा, कुछ ऑप्शन नज़र आएंगे। इसमें आपको कंटिन्यू कर देना है, ठीक है। धनी फ्रीडम कार्ड के लिए यहाँ पे कंटिन्यू आप कर दीजिए, यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं। और यहाँ पे कंटिन्यू के बाद यहाँ पे पैन नंबर लिख दीजिए, आपका एड्रेस लिख दीजिए, पिन कोड लिख दीजिए और बाकी सारी डिटेल भर कर आप यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पे आपकी जो भी लिमिट आपको मिल सकती है आपके क्रेडिट स्कोर के अनुसार वो यहाँ पे बता दी जाएगी। तो इस तरह से आप अपनी क्रेडिट लिमिट भी जान सकते हैं धनी फ्रीडम कार्ड पर। तो यहाँ पर एक तरीका और है, यहाँ पे अवेलेबल क्रेडिट लिमिट लिखा हुआ है। अगर आपको वो ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे आप अप्लाई now कर सकते हैं और ये जब ये वाला जो ऑप्शन है ये आपको वहीं लेके जाएगा। देखिए क्लिक कर दिया मैंने और ये वहीं पर लेके गया है। तो यहाँ से भी आप देख सकते हैं और वही सारी डिटेल भर कर आप पता कर सकते हैं कि मुझे कितनी लिमिट मिल सकती है। ठीक है, तो आप भर के और आप जान सकते हैं। मैंने ये सब पहले से ही कर लिया है। मैं लॉगिन कर लेता हूँ अपने अकाउंट में। तो देख सकते हैं ये मेरा अकाउंट खुल गया है। यहाँ पर मुझे अवेलेबल क्रेडिट लिमिट 1000 मिले, यानी कि डेली लिमिट है ये, ठीक है। और नीचे आप ग्रीन वाले ब्रैकेट में देख सकते हैं, ग्रीन वाले बॉक्स में, कि यहाँ पे मुझे दस हज़ार रुपये की लिमिट ये दे रहे हैं अपग्रेड करने के बाद। फ़िलहाल मैंने अपग्रेड नहीं किया है, ठीक है। और यहाँ पर अगर मैं अपग्रेड कर लेता हूँ तो मुझे दस हज़ार की लिमिट मिल जाती है, यानी कि दस हज़ार की लिमिट मंथली लिमिट मुझे मिली हुई है, ठीक है। पर डेली लिमिट मुझे वन थाउजेंड मिली हुई है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, अगर आपको dhani se loan चाहिए तो आप जाकर इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए और चेक कर लीजिए कि आपको कितना लोन मिल सकता है। इसके बाद आप यहाँ पे ये सारी डिटेल भर के पहले ही चेक कर सकते हैं, एक्टिवेट करना हो या नहीं करना हो ये बात की बातें हैं, ठीक है। मुझे दस हज़ार रुपये की लिमिट मिली है और डेली लिमिट वन थाउजेंड की मिली है, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं आपको मिलता हूँ अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।